Hello everyone, very good evening. आप सबके लिए एक इन्फॉर्मेशन, खास करके बीएड वाले बच्चों के लिए, क्योंकि उनके लिए ये माइंड में बहुत ज़्यादा एक कह सकते हैं निगेटिव इफ़ेक्ट डाल रहा था कि क्या हम पीआरटी से बाहर हो चुके हैं, सीटेट के पीआरटी से बाहर हो चुके हैं। तो आप सिंपल जान लो कि अभी आप कहीं से भी बाहर नहीं हो, चाहे आप एज अ कह सकते हैं कि सीटेट से है या फिर KVS से है या कहीं से भी अभी आपको बाहर नहीं किया गया है। ये उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट का ये फैसला आया है कि जब तक अगली सुनवाई या अगले कोई फैसले नहीं आ जाते हैं तब तक बीएड के पीआरटी के रिजल्ट पर रोक लगा दिया जाएगा। जो सीटेट का पीआरटी का रिजल्ट है उस पर रोक लगा दिया गया है। चूँकि ये रिजल्ट जो है वो साइट पे पहले ही आ चुकी थी, तो डिजी लॉकर में ये अभी आपकी नहीं रहेगी, मतलब डिजी लॉकर में नहीं आएगी जो पीआरटी का बीएड जो बच्चों ने एग्ज़ाम दिया होगा। बाकी अगर आपने जूनियर दिया है तो वो रिजल्ट आपको जल्दी मिल जाएगा। तो अभी इसके लिए परेशान मत होइए, अभी बहुत सारे जज बाकी हैं, जैसे सुप्रीम कोर्ट अभी बाकी है इस पर अपना फैसला देने के लिए, वो भी जल्दी आ जाएगा। और ये मैटर धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है कि क्या बीएड को पीआरटी से निकाल दिया जाएगा या क्या चीज़ें की जाएंगी। तो जब तक लास्ट फैसला नहीं आता तब तक हमें हौसला नहीं हारना है, हमें चलते रहना है। जो भी होगा आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा। और दूसरी अपडेट ये है कि जो बच्चे उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं, उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, वो एक चीज़ सुनते आ रहे होंगे कि नए शिक्षा आयोग का गठन होने वाला है और उसके बाद ही हमारे कोई एग्ज़ाम होंगे जो टीचिंग से रिलेटेड होंगे। तो सिंपल मैं बता दूं कि इस आयोग को लेकर के दो तीन दिन से जो मीटिंग्स वगैरह हैं वो चल रही हैं, उसमें ये भी हो चुका है कि किस तरीके से जो उसके अध्यक्ष होंगे या जो मेंबर्स होंगे वो किस तरीके से चयनित होंगे। चूँकि दो दिन से कैबिनेट की मीटिंग चल रही है तो जल्द ही हो सकता हो कि हमें नया आयोग देखने को मिल जाए। और हमारे जो कह सकते हैं कि जो भी एग्ज़ाम्स होंगे टीचिंग से रिलेटेड, यहाँ तक कि अगर कोई ऐसा मदरसा भी है जिसको हमारे स्टेट गवर्नमेंट पैसे देते हैं तो वो मदरसे के भी टीचर्स अब जो हैं इन्हीं शिक्षा आयोग के थ्रू ही वो चुने जाएंगे, ठीक है। तो इस शिक्षा आयोग के बाद ही आपको टेट, सुपर टेट या फिर हम कह सकते हैं जो टीजीटी पीजीटी के एग्ज़ाम होने वाले थे वो सब जब तक नए शिक्षा आयोग का गठन या कह सकते हैं पूरी चीज़ें उसके हमारे सामने नहीं आ जाती हैं तब तक इन सब पे रोक लगी रहेगी। वैसे अगर देखा जाए ना तो गवर्नमेंट ये सारी चीज़ें कर चुका है, बस हमारे सामने नहीं ला रहा है। जल्दी आपको देखने को मिल जाएगी। आज भी कैबिनेट की मीटिंग थी, देखिए अगली अपडेट आपको दे दी जाएगी जैसा होगा। तो आप लोग जुड़ते जुड़िए हमसे और SATYAM CLASSES के चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.